YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हर्ष के समय में जो सामाजिक जीवन था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, हर्ष के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले वाले वीडियोज में पढ़ लिया है, तो आप यूट्यूब चैनल पे जाके और जो प्लेलिस्ट है हर्षवर्धन, उसमें हर्ष के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और हमारे YouTube channel IndiaOldDays को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना पहुँच पहुँच सके। और बेल बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं हर्ष के समय में सामाजिक जीवन। हर्षकालीन समाज वर्णाश्रम व्यवस्था पर आधारित था। परंपरागत चारों वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के अतिरिक्त समाज में अन्य अनेक जातियाँ एवं उपजातियाँ थी। ब्राह्मणों का समाज में प्रतिष्ठित स्थान था। हर्षचरित से पता चलता है कि स्वयं हर्ष उनका बड़ा सम्मान करता था। वेनसांग भी ब्राह्मणों की प्रशंसा करता है तथा उन्हें सबसे अधिक पवित्र एवं सम्मानित कहता है। उसके अनुसार ब्राह्मणों की अच्छी ख्याति के कारण ही भारत को ब्राह्मण देश भी कहा जाता था। इस काल के ब्राह्मणों ने अध्ययन, अध्यापन, यज्ञ, याजन के पारंपर के पारस्परिक व्यवसाय के अतिरिक्त कृषि तथा व्यापार करना भी प्रारंभ कर दिया था। प्रशासन में भी उन्हें प्रतिष्ठित पद दिए जाते थे। इस काल के ब्राह्मण अपने गोत्र प्रवर, चरण या फिर शाखा के नाम से प्रसिद्ध थे। इस समय ब्राह्मणों के हाथ में काफी भूमि आ गई थी जो उन्हें अनुदान में प्राप्त हुई थी। हर्षचरित से पता चलता है कि सैनिक अभियान पर निकलने के पूर्व हर्ष ने मध्य देश में ब्राह्मणों को एक हजार हलों के साथ सौ गाँव दान में दिए थे। यह भूमि लगभग दस हजार एकड़ रही होगी। इस प्रकार ब्राह्मण अब भू संपन्न किसान बन गए थे। ब्राह्मण जन्मना श्रेष्ठता का दावा करते थे, कर्मणा नहीं। अर्थात ब्राह्मण कहते थे कि भाई हम जन्म से ही श्रेष्ठ हैं, कर्म से नहीं। ठीक है, हर्षचरित में एक स्थान पर कहा गया है, केवल जो जन्म से ब्राह्मण है परंतु जिनकी बुद्धि संस्कार से रहित है वे भी सम्मान योग्य हैं। समाज का दूसरा वर्ग क्षत्रियों का था, लेकिन उनकी वास्तविक स्थिति के विषय में कह सकना कठिन है। वेनसांग उन्हें राजाओं की जाति कहता है, किंतु हर्षकाल में अधिकतर शासक क्षत्रियोतर जाति के थे। हर्ष स्वयं वैश्य जाति का था। कामरूप के शासक ब्राह्मण तथा सिंध का शासक शूद्र था। वल्लभी तथा चालुक्य शासक क्षत्रिय थे। क्षत्रिय अपने नाम के अंत में वर्मा त्राता लिखते थे।
वल्लभी के राजाओं की उपाधियाँ सेन, भट्ट आदि थी। क्षत्रिय ब्राह्मणों का बहुत सम्मान करते थे। वर्ण व्यवस्था में तीसरे स्थान पर वैश्य थे। ये मुख्यतः व्यापार करते तथा लाभ के लिए निकट और दूरस्थ देशों की यात्रा करते थे। पहले वे कृषि कार्य भी करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने कृषि छोड़ दी, कृषि कार्य उसको छोड़ दिया था तथा पूर्णतया व्यापारी हो गए थे। कई विद्वान इसके पीछे बौद्ध धर्म का प्रभाव मानते हैं, चूँकि अधिकतर वैश्य बौद्ध हो गए थे, अतः उन्होंने अहिंसा सिद्धांत का पालन किया होगा। वे कृषि करके किसी प्रकार की हिंसा नहीं करना चाहते थे। पंचतंत्र जो पांचवी छठवीं शताब्दी का है, में वाणिज्य को ही उत्तम कार्य माना गया है। बौद्धों ने भी इसे सम्मानित पेशा बताया है। ब्राह्मणों के बाद समाज में वैश्यों का ही महत्वपूर्ण स्थान था, क्योंकि वे आर्थिक गतिविधियों के नियामक थे। अपनी आर्थिक समृद्धि के बल पर उन्होंने कुछ राजनीतिक शक्ति भी प्राप्त कर ली थी। प्रशासन में भी वैश्यों को कुछ महत्वपूर्ण पद दिए जाते थे। वे गुप्त तथा दत्त जैसी उपाधियाँ धारण करते थे। अब देखिएगा स्त्रियों की दशा। तो शूद्र सामाजिक व्यवस्था में चौथे स्थान पर थे। वेनसांग ने शूद्रों को कर्षक कहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि वैश्यों द्वारा कृषि कर्म छोड़ देने के बाद शूद्रों ने उस पर अपना अधिकार जमा लिया। उन्होंने कुछ राजनीतिक शक्ति भी प्राप्त कर ली थी, जैसा कि सिंध का राजा शूद्र था तथा बौद्ध धर्म में उसकी आस्था थी। मणिपुर के राजा को भी शूद्र बताया गया है। इससे पता चलता है कि शूद्रों की स्थिति में कुछ सुधार हुआ। जनसंख्या का एक बड़ा भाग अछूत समझा जाता था। वेनसांग, कसाई, मछुए, जल्लाद, भंगी आदि जातियों के नाम गिनाता है जो अछूत थी। वे नगरों और गाँवों के बाहर रहते थे तथा आते समय छड़ी पीटकर अपने आगमन की सूचना देते थे ताकि लोग उनके स्पर्श से बच सकें। कादम्बरी में चांडाल स्त्री को स्पर्श वर्जित तथा दर्शन मात्र फल कहकर संबोधित किया है। स्त्रियों की स्थिति के विषय में हमें जो सूचना मिलती है, उसके आधार पर उसे अच्छी नहीं कहा जा सकता। सजातीय विवाह भी मान्य थे, लेकिन व्यवहार में अंतर्जातीय विवाह भी होते थे। स्वयं हर्ष की बहन राज्यश्री जो वैसे थी, कन्नौज के मौखरिवंश जो क्षत्रिय था, में ब्याही गई थी। वल्लभी नरेश ध्रुव भट्ट जो एक क्षत्रिय था, का विवाह है हर्ष की पुत्री से हुआ था। अनुलोम तथा प्रतिलोम दोनों ही विवाहों का प्रचलन था। पहले में निम्न वर्ण की कन्या का विवाह उच्च वर्ग के व्यक्ति के साथ किया जाता था, अर्थात अनुलोम विवाह प्रथा, तथा दूसरे में जो प्रतिलोम विवाह व्यवस्था थी, इसमें उच्च वर्ण की कन्या के साथ निम्न वर्ण के व्यक्ति के साथ विवाह किया जाता था।
पुनर्विवाह नहीं होते थे तथा सती प्रथा का प्रचलन था। हर्षचरित से पता चलता है कि हर्ष की माता यशोमती सती हो गई थी। राज्यश्री भी चिता में जलने जा रही थी, लेकिन हर्ष ने उसे बचा लिया। कुलीन परिवार के लोग कई पत्नियाँ रखते थे। बाल विवाह का प्रचलन था। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि कन्याओं को पर्याप्त शिक्षा नहीं मिल पाती थी। केवल कुलीन परिवार की कन्याओं को ही शिक्षा दी जाती थी। लोग नाच गान के शौक थे, के शौकीन थे। जन्म विवाह के अवसर पर सभी के सभी, जन्म विवाह के अवसर पर समाज के सभी लोग स्वच्छंदता पूर्वक नाचते तथा गाते थे। कभी कभी ये प्रदर्शन काफ़ी अश्लील भी हो जाते थे। वेनसांग हर्षकालीन भारतीयों के भोजन तथा वस्त्रों का भी उल्लेख करता है। लोग शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों प्रकार के भोजन करते थे। वेनसांग के अनुसार भेड़ तथा हिरण का मांस तथा मछलियाँ खाई जाती थी। श्राद्ध के अवसर पर पितरों को प्रसन्न करने के लिए मांसाहारी भोजन बनाया जाता था तथा ब्राह्मण लोग यज्ञों में पशु बलि देते थे। वैश्य मांसाहार से प्रायः परहेज करते थे। गेहूँ तथा चावल का प्रयोग अधिक मात्रा में होता था। घी, दूध, दही, चीनी, मिश्री, विविध प्रकार के फल आदि भी बहुतायत से प्रयोग में लाए जाते थे। कुछ लोग मदिरा का भी सेवन करते थे। साधारणतः भारतीयों को श्वेत वस्त्र प्रिय थे। स्त्री तथा पुरुष दोनों ही आभूषण धारण करते थे। देश के विभिन्न भागों में सूत, रेशम, ऊन के बारीक वस्त्र तैयार किए जाते थे। चीनांशुक नामक वस्त्र कुलीन समाज के लोगों में काफ़ी प्रचलित था। हार, मुकुट, अंगूठी, कड़े आदि मुख्य आभूषण थे। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने हर्षकालीन जो सामाजिक दशा है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और एग्ज़ाम की दृष्टि से ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है और इसी पर, इसी तरह से बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।